हाय दोस्तों, मैं आशीष स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel passion comptetion में। इस चैनल पे हम लोग UPSSSC PET की तैयारी करवा रहे हैं। जो बच्चे UPSSSC PET की तैयारी कर रहे हैं वो मेरे साथ जुड़े और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी वन। चौबीसवें जैन तीर्थंकर या अंतिम तीर्थंकर थे A Parshvanath, B Rishabh, C Mahavir, D Arishtanemi. इसका सही जवाब है सी महावीर। आइए इसके व्याख्या को देख लेते हैं। महावीर स्वामी जैन धर्म के अंतिम तीर्थंकर थे। यह चौबीसवें तीर्थंकर थे। महावीर स्वामी से पहले तेईस तीर्थंकर जैन धर्म में हुए। जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर ऋषभदेव थे। कौन प्रथम तीर्थंकर थे? ऋषभदेव। महावीर स्वामी ज्ञान प्राप्ति के बाद महावीर कहलाए। इसका अर्थ होता है कि अपनी साधना में अतुल्य पराक्रम दिखाना। तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ ने चार महाव्रत सत्य, अहिंसा, अस्तेय तथा अपरिग्रह का प्रतिपादन किया था। ये पूछा जाता है क्वेश्चन कि चार महाव्रत किसने दिए थे? तो तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ जी ने दिए। तथा पांचवा महाव्रत किसने दिया? तो महावीर स्वामी जी ने दिया था। देखिए महावीर स्वामी ने ब्रह्मचर्य नामक पांचवा महाव्रत इसमें जोड़ दिया था। इसके पहले चार महाव्रत किसने दिए थे? तो पार्श्वनाथ जी ने दिए थे। और वो किस नंबर के तीर्थंकर थे? तो तेईसवें नंबर के थे। आइए क्वेश्चन नंबर थर्टी टू देखते हैं। पहले जैन तीर्थंकर कौन थे? अभी हम लोग ऊपर ही पढ़े थे दोस्तों, तो कौन थे? ऋषभदेव। आइए इसके व्याख्या को देख लेते हैं। सभी बच्चों से रिक्वेस्ट है कि वो कॉपी पेन लेकर बैठे और जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट लगता है उसे नोट करते हुए चलें। ऋषभदेव जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर थे। जैन धर्म में कुल चौबीस तीर्थंकर हुए, जिनमें पहले ऋषभदेव, दूसरे अजीतनाथ, बाईसवें अरिष्टनेमी, तेईसवें पार्श्वनाथ एवं चौबीसवें महावीर थे। ऋषभदेव एवं अरिष्टनेमी का उल्लेख ऋग्वेद में तथा अजीतनाथ का उल्लेख यजुर्वेद में मिलता है। इस धर्म के महात्माओं की उपाधि तीर्थंकर है। ठीक है दोस्तों, आइए क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री देखते हैं। क्या है? जैन धर्म में तीन रत्न त्रिरत्न दिए जाते हैं और उन्हें निर्वाण का मार्ग कहा जाता है। वे क्या हैं? ऑप्शन ए सही भाषण, सही ज्ञान और सही आचरण। बी सही विश्वास, सही ज्ञान और सही व्यवहार। सी सही विश्वास, सही पथ और सही आचरण। डी सही विश्वास, सही ज्ञान और सही आचरण। देखिए ग्राम विकास अधिकारी 2018 में पूछा गया प्रश्न है। इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी सही विश्वास, सही ज्ञान और सही आचरण। आइए इसके व्याख्या को देख लेते हैं दोस्तों। जैन धर्म के संस्थापक एवं प्रथम तीर्थंकर ऋषभदेव थे। महावीर स्वामी जैन धर्म के चौबीसवें और अंतिम तीर्थंकर हुए। महावीर स्वामी का जन्म 540 ईसा पूर्व में कुंडग्राम वैशाली में हुआ था। महावीर स्वामी ने अपने उपदेश प्राकृत भाषा में दिए।
जैन धर्म के त्रिरत्न हैं सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक आचरण। यह बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। जैन धर्म कितने त्रिरत्न थे? तीन। कौन? सम्यक दर्शन यानी कि सही विश्वास, सम्यक ज्ञान यानी कि सही ज्ञान, और सम्यक आचरण यानी कि सही आचरण। आइए बिना देर के देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर। ये देखिए पूरा आपका सिलेबस वाइज चल रहा है, जैसा UP triple S C PET का सिलेबस है वैसे ही हम लोग पढ़ रहे हैं। अब देखिए मौर्य वंश सम्राट अशोक से ही प्रश्न बनेगा, तो वहाँ से देखिए कौन कौन से प्रश्न अभी तक पूछे जा चुके हैं यूपी ट्रिपल एस सी में, वही प्रश्न सिर्फ है। क्या है? अशोक का सिंह चतुर्भुज स्तंभ शीर्ष रिक्त स्थान में एक स्तंभ पर था। A Kannauj, B Gautam Buddha Nagar, C Sambhal या डी सारनाथ। इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी सारनाथ। आइए इसके व्याख्या को देख लेते हैं। क्या है? अशोक का सिंह चतुर्भुज स्तंभ शीर्ष सारनाथ से लिया गया है। इस स्तंभ में चार सिंह पीठ से पीठ सटाए खड़े हैं। इसे ही भारत सरकार ने राष्ट्रीय चिन्ह के रूप में स्वीकार किया है। ठीक है दोस्तों, यह जो सिंह चतुर्भुज स्तंभ शीर्ष कहाँ से लिया गया है? तो सारनाथ से लिया गया है। आइए क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव देखते हैं। अशोक के प्रधान शिलालेखों में सबसे बड़ा शिलालेख है ए ग्यारहवां, बी बारहवां, सी तेरहवां या डी चौदहवां। इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी तेरहवां। इसी तेरहवां शिलालेख में दोस्तों कलिंग युद्ध का वर्णन मिलता है। आइए इसकी व्याख्या को देख लेते हैं। अशोक के प्रधान शिलालेखों में तेरहवां शिलालेख सबसे बड़ा है, जिसमें अशोक के शासन के आठवें वर्ष होने वाले कलिंग युद्ध का वर्णन मिलता है। यह बहुत इंपॉर्टेंट है, कभी-कभी पूछ लिया जाता है। कलिंग युद्ध का वर्णन किस शिलालेख में मिलता है? तो तेरहवें शिलालेख में मिलता है। इसे जरूर से नोट कर लीजिएगा। आइए क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स देखते हैं। अशोक के आक्रमण के दौरान कलिंग की राजधानी कौन सी थी? A Takshashila, B Pataliputra, C Ujjain या डी तोसली। इसका सही जवाब है डी तोसली। यह देखिए लेखपाल में पूछा गया प्रश्न था दोस्तों। आइए इसके व्याख्या को देखते हैं हम लोग। अशोक के आक्रमण के दौरान कलिंग की राजधानी तोसली थी। अशोक ने अपने राज्याभिषेक के आठ वर्ष बाद अर्थात नौवें वर्ष दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में कलिंग की विजय की। ये डेट भी याद रखिएगा दोस्तों, कभी-कभी पूछ दिया जाता है कि अशोक ने कलिंग की विजय कब की थी, तो दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में की थी। इसका उल्लेख उसके तेरहवें शिलालेख में मिलता है। इसी युद्ध के बाद अशोक ने धम्म विजय की नीति अपनाई थी। ये भी पूछा जाता है कि किस युद्ध के बाद अशोक ने धम्म विजय की नीति अपनाई थी, तो तेरहवें शिलालेख में जिसका उल्लेख मिलता है कलिंग युद्ध के बाद।
थर्टी सेवन क्वेश्चन देखिए, देवा नाम प्रिय नाम किसे दिया गया था? इसका जवाब सभी बच्चे जानते होंगे, बहुत ही फेमस क्वेश्चन है, मैक्सिमम एग्जाम में पूछा जाता है, तो अशोक को जाना जाता है। ठीक है दोस्तों, आइए इसकी व्याख्या को देख लेते हैं। अशोक को उसके अभिलेखों में देवा नाम प्रिय संबोधित किया गया। भाब्रू अभिलेख में अशोक को प्रियदर्शी, जबकि मास्की में बुद्ध साक कहा गया है। अशोक के नाम का उल्लेख चार अभिलेखों में मिलता है। ये अभिलेख हैं मास्की, गुर्जरा, नेतुर और उडेगोलम है। जूनागढ़ के अभिलेख रुद्रदामन में भी अशोक का नाम है। ठीक है दोस्तों, आइए क्वेश्चन नंबर थर्टी एट देखते हैं। सम्राट अशोक का कौन सा शिलालेख कलिंग पर उनके विजय का उल्लेख करता है? कहे ना दोस्तों, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अभी हम लोग ऊपर पढ़े। देखिए तेरहवां अभिलेख, ठीक है, ग्राम विकास अधिकारी में पूछा गया प्रश्न है, इसे सभी लोग याद रखिएगा, भूलिएगा मत, जरूर से नोट कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर, आइए इसकी व्याख्या को देख लेते हैं हम लोग। क्या सम्राट अशोक द्वारा कुल चौदह अभिलेख प्राप्त हुए हैं, जिसमें से तेरहवां अभिलेख सबसे बड़ा माना जाता है। तेरहवें अभिलेख में सम्राट अशोक द्वारा कलिंग पर उनके विजय का उल्लेख करता है तथा अशोक के धम्म की जीत ग्रीक राजाओं एटियोकस ऑफ सीरिया एंटियोक, मिस्र के टॉलेमी तुरमय, सिकंदर के पीरस पर हुई है। आइए क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन देखते हैं क्या है। ओ अशोक के कौन से शिलालेख में ब्राह्मी लिपि का प्रयोग नहीं किया गया था? A Sarnath, B Shahbazgarhi, C Dhauli, D इनमें से कोई नहीं। इसका तो सभी बच्चे आंसर देख ही लिए होंगे। तो इसका सही जवाब क्या है दोस्तों? शहबाजगढ़ी। आइए इसके व्याख्या को देखते हैं कि भी देखिए राजस्व निरीक्षक में पूछा गया प्रश्न है। शहबाजगढ़ी एक गांव व ऐतिहासिक स्थल है जो पाकिस्तान के मर्दान जिले में स्थित है। यह स्थल तीसरी शताब्दी में सम्राट अशोक द्वारा स्थापित शिलालेख के लिए प्रसिद्ध है। इस शिलालेख में खरोष्ठी लिपि का प्रयोग किया गया है। 30 जनवरी 2004 में यूनेस्को द्वारा इस ऐतिहासिक स्थल की विश्व विरासत सूची में शामिल किया गया। ठीक है दोस्तों, आइए क्वेश्चन नंबर 40 देखते हैं। निम्नलिखित में से मौर्य कला का सर्वोत्तम प्रतिमान कौन सा है? ए स्तंभ, बी स्तूप, सी चैत्य या डी बारादरी। इसका सही जवाब है दोस्तों ई स्तंभ। आइए इसके व्याख्या को देखते हैं। मौर्य काल की सर्वोत्तम प्रतिमान स्तंभ है। मौर्य कला का विकास भारत में मौर्य साम्राज्य के युग में चौथी से दूसरी सदी ईसा पूर्व हुआ। सारनाथ और कुशीनगर जैसे धार्मिक स्थानों के रूप में स्वयं सम्राट अशोक ने इसकी संरचना की। ठीक है दोस्तों, आइए क्वेश्चन नंबर 41 देखते हैं।
निम्नलिखित में से कौन सा अशोक के साम्राज्याधीन नहीं था? A Kashmir, B Gurjar, C Karnataka या डी कामरूप। इसका सही जवाब है दोस्तों डी कामरूप। डी कामरूप क्या है? अशोक के साम्राज्याधीन नहीं था। आइए इसके व्याख्या को देख लेते हैं हम लोग। क्या है? कर्नाटक के मास्की अभिलेख तथा गुर्जर के गुर्जर गुर्जर अभिलेख से यह ज्ञात होता है कि अशोक का साम्राज्य कर्नाटक तथा गुर्जर तक विस्तृत था। अशोक का कश्मीर पर भी अधिकार था। उसने यहाँ अनेक अभिलेख बनवाए। कल्हण के राजतरंगिणी के अनुसार अशोक की मृत्यु के बाद जब केंद्रीय सत्ता कमजोर पड़ने लगी तब उसके राज्य प्रतिनिधि चालुक्य ने अपनी स्वतंत्रता की घोषणा कर कश्मीर को मौर्य साम्राज्य से अलग कर लिया। कामरूप उसका पुराना नाम है। यह अशोक के साम्राज्याधीन नहीं था। यहाँ पर देखिए दोस्तों, ये पूछ लिया जाता है कि कल्हण ने कौन सी रचना की थी, तो राजतरंगिणी। ठीक है, आइए क्वेश्चन नंबर 42 देखते हैं। यह चकबंदी लेखपाल 2015 में पूछा गया प्रश्न है, बृहद सांची स्तूप किस काल से संबंधित है? ए कुषाण काल, बी गुप्त काल, सी हर्षवर्धन काल या डी मौर्य काल। इसका सही जवाब है दोस्तों डी मौर्य काल। ये इसकी व्याख्या को देखते हैं। बृहद सांची स्तूप का निर्माण सम्राट अशोक ने करवाया था। इसका निर्माण 300 बीसी में हुआ। सांची मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में स्थित है। यह अर्धवृत्त या कटोरे की आकृति का बना हुआ है। आइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 43 देखते हैं। खगोलविद बराहमिहिर और कवि कालिदास किसके दरबार का हिस्सा थे? A Vikramaditya, B Bimbisara, C Bindusara या डी पृथ्वीराज चौहान। इसका सही जवाब है दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर ए विक्रमादित्य। कवि कालिदास किसके दरबार का हिस्सा थे? तो विक्रमादित्य। आइए इसके व्याख्या को देखते हैं। खगोलविद बराहमिहिर और कवि कालिदास चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में प्रमुख कवि थे। समुद्रगुप्त का उत्तराधिकारी चंद्रगुप्त द्वितीय था। यह बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। खगोलविद बराहमिहिर और कवि कालिदास चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में प्रमुख कवि थे। ठीक है, समुद्रगुप्त का उत्तराधिकारी कौन था? चंद्रगुप्त द्वितीय था। चंद्रगुप्त द्वितीय का अन्य नाम देवगुप्त, देवराज, देवश्री तथा उपाधियां विक्रमांक विक्रमादित्य परम भागवत थी। चंद्रगुप्त के दरबार में नौ विद्वानों की मंडली निवास करती थी, यथा कालिदास, धन्वंतरी, क्षपणक, अमर सिंह, शंकु, बेताल भट्ट, घटकर्पण, वराहमिहिर और वररुचि। आइए क्वेश्चन नंबर 44 देखते हैं।
विक्रम संवत प्रारंभ हुआ ए फिफ्टी सेवन ईसा पूर्व, बी सेवेंटी एट ईसा पूर्व, सी फिफ्टी सेवन ईसा पूर्व, फिफ्टी सेवन ईस्वी सॉरी दोस्तों, और डी सेवेंटी एट ईस्वी। इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए फिफ्टी सेवन ईसा पूर्व। यह बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। आइए इसके व्याख्या को देख लेते हैं। विक्रम संवत का प्रारंभ हुआ तो सत्तावन ईसा पूर्व में। देखिए, विक्रम संवत अत्यंत प्राचीन संवत। विक्रम संवत के प्रणेता सम्राट विक्रमादित्य को माना जाता है, जिन्होंने लगभग दो हज़ार अड़सठ वर्ष पूर्व यानी सत्तावन ईसा पूर्व विक्रम संवत का प्रारंभ किया था। ठीक है, संवत विक्रम संवत सत्तावन ईसा पूर्व किसने चालू किया था? तो विक्रमादित्य इसके प्रणेता थे। तथा शक संवत कब प्रारंभ हुआ था? तो अठहत्तर ईस्वी में, और इसके प्रणेता कनिष्क थे। और हिजरी संवत के प्रारंभ कब हुआ? 622 ईस्वी, और इसके प्रणेता कौन थे? मोहम्मद साहब। तीनों ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, जरूर से नोट कर लीजिएगा। आइए क्वेश्चन नंबर 45 देखते हैं। हर्षवर्धन ने पांच इंडीज को अपने नियंत्रण में लिया, इनमें से कौन सा पांच इंडीज था? ए पंजाब, कन्नौज, बंगाल, बिहार और जयपुर। बी पंजाब, कन्नौज, बंगाल, बिहार और उड़ीसा। सी पंजाब, कन्नौज, बंगाल, उत्तर प्रदेश और उड़ीसा। डी राजस्थान, कन्नौज, बंगाल, बिहार और उड़ीसा। इसका सही जवाब है दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर बी। कौन सा? पंजाब, कन्नौज, बंगाल, बिहार और उड़ीसा। ये इसकी व्याख्या को देख लेते हैं। हर्षवर्धन पुष्यभूति वंश का महान राजा था। इसने 606 से छह ईस्वी तक शासन किया। इसका नियंत्रण पांच इंडीज पंजाब, कन्नौज, बंगाल, बिहार और उड़ीसा तक था। हर्षवर्धन ने कन्नौज को राजधानी बनाया। यह एक अच्छा नाटककार और कवि था। इसने नागानंद, रत्नावली और प्रियदर्शिका नामक नाटक की रचना की है। अगर वीडियो अच्छा लगा हो दोस्तों तो लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। UPSSSC की PET की तैयारी के लिए मेरे साथ जुड़े और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।